मेरा नाम है हरिया। मैं काम करता हूँ बहुत बढ़िया। खाता हूं खाना और रोज गाता हूं गाना। अरे यार, आज तो बहुत देर हो गई। इस खतानाग जंगल को देख कर तो मेरे हाथ पैर ठंडे हो गया है। अगर में वक्त पर गाव नहीं पहुंचा तो मालिक बहुत नाराज हो जाएंगे तभी हर्या को एक आवाज सुनाई दिती है सुनिए हरे जी अरे ये आवाज किसमें दी तभी हर्या को सामने कुछ दूर एक औरत घरी दिखाई दीती है अरे भाई ये आवरत अकेली इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रही है चल कर पूछना पड़ेगा फिर हर्या अपनी बैल गाड़ी उस आवरत के सामने लाकर रोब देता है और उससे पूछता है अरे सुनिये आप इतनी रात को इस खतरनाग जंगल में अकेली क्या कर रही है तब ही वो औरत मीठी आवाज में कहती है अरे हरुजी आप आगे मैं कब से आपका इंतिजार कर रही थी वैसे तो यहां से काफी लोग गुज़र चुके हैं लेकिन मैं खास आपका इंतिजार कर रही थी अच्छा तुम सच कह रही हो मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है वो क्या है ना आज तक किसी में मुझे इतने प्यान से बात नहीं की हाँ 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 अरुजी मैं सच कह रही हूँ अब देर मत करिए और जल्दी से मुझे मेरे घर तक छोड़ दीजी हाँ हाँ कौन से बड़ी बात है अब छोड़ देता हूँ आप मेरे पीछे बैल गाडी में बैड जाए और मुझे रास्ता बताते चलिए फिर वो औरत हर्या की बैल गाडी में बैड जाती है हर्या उस औरत से पूछता है अहां देवी जी आपका घर कहा है यहां तो एक गुफा के अलावाब और कुछ नहीं है तबी अचानक वो औरत हवा में उड़ने लगती है देखते ही देखते उसका सुन्दर रूप एक डराउनी चुड़ाल में बदल जाता है और वो जोर-जो से हस्ती है अरे तुझा एक डराउनी दिखाई दे रही है और फिर अगले ही पल हर्या की बैल गारी में रखा सारा सामान हवा में उड़ता हुआ उस काली गुफा के अंदर चला जाता है और वो चुड़ेल भी उस गुफा के अंदर जाकर कही गायब हो जाती है हर्या ये नजारा देख बुरी तरह घबरा और परिशान हो जाता है अरे ये चुड़ेल तो मेरा सारा सामान लेकर गुफा में गायब हो गई अब क्या होगा अगर में गाव खाली हाथ गया तो माल पर रगती भर भी यकीन नहीं हुआ चंपक सेट को लगा हरिया जूट बोल रहा है और उसने ही लालच में आकर सारा सामान हड़क कर लिया है फिर हरिया को बेही इमान समझ कर चंपक सेट उसे काम से निकाल दीता है अगले दिन अपनी दुकान में परिशान बैठा चंपक सेट गुस्से में बड़बडाता है अरे दुकान में तो सामान बिलकुल भी नहीं है अब मुझे ही शहर जाकर सामान लाना होगा फिर वो अपनी बैल गाड़ी लेकर शहर चला जाता है शहर से सामान लेकर जब चम्पक सेच बापस गाउं लोट रहा होता है तब ही उसे एक आवाज सुनाई देती है चम्पक जी ओ चम्पक जी अरे ये तो कोई मेरा नाम लेकर मुझे फुकार रहा है फिर उस रास्ते में वही औरत खड़ी दिखाई देती है फिर क्या था? हाद्या की तरफ चम्पक सेच भी उस आरत के पास अपनी बैल गाड़ी लेकर जाता है और वो भी उसकी चिक्मी चुपडी बातों के मुझाल में फच जाता है फिर चुड़े उसे भी अपनी गुखा पक ले जाती है और उसका सारा सामान लेकर गुखा में गायब हो जाती है पिचारा चंपक सेच लाचार होकर खाली हाथ गाउन लोचाता है फिर ये उस जंगल में रूस की बात हो जाती है जो कोई भी शहस से कुछ लेकर गाउन की तरफ लोटता वो चुड़ैल उसे बेवकुफ बनाकर उसका सारा सामान लेकर गुखा में गायब हो जाती एक दिन हर्या एक लकड़ हारे को उसे जंगल की तरफ जाते हुए देखता है फिर हर्या उसे रोकते हुए कहता है अरे भाई क्यों अपनी मौत को दावत दे रहे हो मेरी बात मानो आगे जंगल में मत जाओ वहाँ एक बड़ी भयानत चुड़ैल रहती है लकड़ हारा हर्या की बातों को नजर अंदाज करते हुए कहता है अरे भाई मुझे पहले ही बहुत देर हो चुकी है मुझे जाने दो भाई शाम तक लकड़िया काट कर सहर के बाजार में बेचना है तुम अपनी ये कहानी किसी फुरसेत में बैठे इनसान को सनाओ अम्मै तो चला इतना कहकर लकड़ हारा वहाँ से आगे जंगल की तरफ चला जाता है फिर अगले दिन गाउं के मुझे के घर के बाहर बहुत सारे लुग जमा हो जाते है तभी हाथ में कुलारे लिए खड़ा लकड़ा कहता है अरे मुख्या जी अब आप ही हमें बचाईए उस जंगल वाली चुड़ेल से हमारा सारा काम तो सहर सही होता है अरे मुख्या जी उस चुड़ेल की वजह से तुम्हें पूरी तरह बरबाद हो गया हूँ हम सब को मिलकर उस चुड़ेल का कोई इलाज करना पड़ेगा तभी बीरे में खड़ा बीरा कहता है आप लोग चिंता मत करिये कल से वो चुड़ेल किसी को नहीं लूट पाएगी मेरे पास एक बहुत अच्ची तर्किव है तभी चंपक सेथ उसका मजाख उड़ाते हुए कहता है अरे तेरा नाम दीरा है तो क्या हुआ तुने अभी उस चुड़ेल को देखा नहीं है जा जाकर अपना काम कर बड़ा आया तब मुख्या जी कहते है नहीं नहीं चंपक सेथ मुझे लगता है हमें इस लड़के को एक भौका देना चाहिए तर्स अभी गावाले मुख्या जी की बातों से सहमत हो जाते है और वीरा शाम को एक बैलवारी में कुछ सामान लाद कर उस जंगल की और चल देता है वीरा ओ वीरा कहां जा रहा है तब वीरा मुख्या देखता है वही चुड़ेल एक औरत के रूप में खड़ी है अरे बहन जी मैं आपको ही धुन रहा था देखिए मैं आपके लिए क्या लाया हूँ अरे वाख तो खुड मेरे लिए इतना सामान लाया है तो ही अकेला गाओ मैं सुबच़दार है जो देखो मैं भी खुल के वह बूप लगी जैसे ही चुड़ेल उस सामान पर से कप्रा हटाती है एक भगवान शीव की तेज रोश्टी उसकी अंदर मूर्ती से निकलती है और चुड़ेल अपने अश्की रूप में आकर जलने लगती है अरे मैं चल रही हूँ बचा आँ बचा आँ बचा आँ बचा आँ बचा आँ अन्दो में श्राए बचा आए बचा आए